सी चोविस्तास एक पाउल पुढे हाफिस सईद से है उस आतंकवादियों से है और पाकिस्तान से है ना कि भारत के लोगों को खतरा भारत से है मैं बहुत जिम्मेदारी से कहना चाहता हूँ कि भारत सरकार को सख्त पोर्टेस्ट करना चाहिए पाकिस्तान के हाई कमिशनर को बुला कर अपनी आपती दर्च करानी चाहिए और रह्मान मलिक को माफी मांगनी चाहिए रह्मान मलिक को मालूम होना चाहिए कि जो अकलियतों की हालत पाकिस्तान में है वो हालत भारत में नहीं है देखे ये आतंगवाद की खान से शेहरुख खान के सुरच्छा की गुहार ये सुरच्छा की बात नहीं है बलकि शेयतानी साजिश की बात है इससे पहले आतंगवादी सर्गना हाफिस साइद ने इसी तरह की भाशा बोली और उसके बाद आतंगवादीयों के रह्मो करम पर चल लही पाकिस्तान सरकार के ग्रहम अंती ने भी ठीक उसी तरह की भाशा बोली है निसी तरह से ये बहुत ही खतरनाक मानसिक्ता के साथ एक साज़िशी मानसिक्ता के साथ पाकिस्तान, पाकिस्तान की आईएसाई, पाकिस्तान की फोज और पाकिस्तान की सरकार और उसके साथ जो सुपर सरकार रहा चल लही है आतंगवादियों की, वो सरकार भारत के खिलाफ काम कर रही है जहां तक प्रशन है शेहरुक का बयान हो या शिंदे का बयान इन बयानों को भारत विरोधी ताक ने, भारत विरोधी शैतानी ताक ने और खास तोर से पाकिस्तान में पल पुस रही बढ़ रही भारत विरोधी ताकते उसको अपना भारत विरोधी शर्डियंत रो साजिशों का हतियार बनाते रहे